और दोस्तों, विष्णु प्रभाकर Gaon Wale Reporter का आप सभी को नमस्कार है। मैं हमेशा कहता हूँ, हालात मायने नहीं रखता है, कोशिश ये होनी चाहिए कि हालात कैसे बदलेगी। आप सबके वीडियो स्क्रीन में एक बिटिया दिख रहे हैं, इनका नाम है श्वेता कसौधन, जनपद महाराजगंज की रहने वाली हैं। बेटियों की बात आती है तो तमाम योजनाओं की बात आती है, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ। लेकिन मुझे लगता है श्वेता की कहानी आप जानेंगे तो खुद प्राउड होगा आप सबको। श्वेता पे तो प्राउड होगा ही, इनके परिवार के जो गार्जियन हैं, जो इनके पिता हैं, उन पे भी प्राउड होगा कि इस हालात से निकल के बच्चियों को पढ़ाना, ये सोचना ही बहुत बड़ी बात होती है। और श्वेता के हाथ में आप एक मार्कशीट और कुछ मेडल देख रहे हैं। अभी उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने इनको तीन गोल्ड मेडल से पुरस्कृत किया है। ये सर्वोच्च अंक लाई हैं तमाम अलग-अलग विषयों में। श्वेता से हम बात करेंगे, लेकिन इनके पिताजी के बारे में जानना भी आप सबको बहुत ज़रूरी है। जब श्वेता के बारे में आप जानेंगे, श्वेता के पिताजी जो है सुरती का दुकान चलाते हैं और सुरती का दुकान चलाने वाले व्यक्ति की पारिवारिक स्थिति क्या होगी, और श्वेता चार बहनें ही हैं। श्वेता के ऊपर एक बड़ी जिम्मेदारी है। पिताजी हर दिन संघर्ष करते हैं, आम भाषा में कहें तो कुआं खोदना और पानी पीना, उस हालात से निकलकर बेटी को कुछ बनाना चाहते हैं। श्वेता को पहले हम बधाई देते हैं। श्वेता, बहुत बधाई।
Thank you.
पहले तो ये बताओ कैसा लग रहा है?
अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है मेडल पाकर।
तो जब आपको यह मेडल मिला, राज्यपाल से आपको तीन मेडल मिले हैं, घर वालों का क्या रिएक्शन था ये बताइए।
घर वाले भी बहुत खुश थे कि उनको मेडल मिला है, टॉप किए बीकॉम में।
अच्छा। अच्छा, क्या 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 मेडल मिला है, किन किन विषयों में सर्वोच्च अंक लाए हैं और क्यों मिला है, ये बताइए हमारे दर्शकों को।
एक तो बीकॉम मतलब टॉप करने का मिला है और एक हाँ बीकॉम में और एक मतलब वाणिज्य संकाय पूरा सभी वाणिज्य संकाय में।
अच्छा, बीकॉम आपने टॉप किया है। ओके, वाणिज्य संकाय में जो है, अच्छा, तीन मेडल मिला है।
हाँ और एक सभी संकायों में टॉप करने का। हाँ।
हाँ, सिद्धार्थ विश्वविद्यालय कपिलवस्तु के संबंध से जो है आपका विद्यालय है, सरस्वती देवी महाविद्यालय निचलौल में है, यहाँ महाराजगंज में।
हाँ। हाँ।
अब थोड़ा घर के स्थिति पे हम लोग बात करते हैं। पिताजी क्या करते हैं?
वो शॉपकीपर हैं, सुरती का व्यवसाय करते हैं।
अच्छा, सुरती का व्यवसाय करते हैं। और घर में कौन-कौन है ये बताइए?
मम्मी हैं और मेरी सिस्टर हैं थ्री।
अच्छा, आप बड़ी हैं, यानी चार बहनें ही हैं, भाई नहीं हैं।
हाँ। हाँ। नहीं भाई नहीं है।
यह सवाल बड़ा मन में कचोटता होगा पिताजी को, तमाम लोगों को। हाँ हाँ
नहीं पापा को नहीं फ़र्क पड़ता, बोलते हैं कि तुम लोग ही मेरे लिए लड़के हो, कुछ पढ़ के बनो।
जी। और पिताजी मेहनत करके जो है वह बनाना चाह रहे हैं, हाँ, आप लोग कामयाब हो।
हाँ। हाँ।
और अच्छा तब लगता है जब पिता की मेहनत तब सफल होती है जब बेटियां कामयाब होती है। और मैं एकदम विश्वास के साथ कह सकता हूं कि श्वेता जिस पथ पे चल रही हैं, अब आपकी बहनों को, आपके रिश्तेदारों को, आपके पिता को, माता जी को, सबको बड़ा गर्व होगा।
हाँ सब लोग बहुत खुश थे।
हाँ, अच्छा, तो ये बताइए किस तरीके से आप तैयारी करते हैं, किस तरीके से पढ़ाई करती हैं ताकि स्कूल में एक स्थान लाना, अच्छा अंक लाना और इस स्थिति में रह के कितना मुश्किल होता है?
हाँ नहीं डेली क्लास करना पड़ता है नोट्स बनाना पड़ता है और रेगुलर मतलब पढ़ना रहता है जो पढ़ाया जाता है टीचर जो पढ़ाते हैं और फैमिली वाले भी सपोर्ट करते हैं टीचर भी लोग सपोर्ट करते हैं।
घर में सबसे ज़्यादा सपोर्ट किसका मिलता है, माता जी का, पिताजी का?
दोनों लोग का मिलता है मम्मी पापा बहनों का भी मिलता है।
दोनों लोग का है। बाकी पिताजी का सपना हो कि मेरी बेटी कामयाब है। हाँ, अब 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 ये है जो अ, कल का जो दिन होगा, आप अ, तमाम खबरों में, तमाम समाचार पत्रों में आपकी खबर छपी होगी, तो पिताजी को तो प्राउड तो होता होगा।
हाँ पापा का है कि कुछ करें। हाँ उनको प्राउड आज भी देखे थे तो उनको प्राउड फील हो रहा था।
हाँ, अच्छा, क्या बोल रहे थे?
बोल रहे थे कि मतलब कुछ करो ऐसे आगे बढ़ो जैसे कि करते हैं।
आगे बढ़ो। श्वेता क्या बनना चाहती हैं?
हम बैंकिंग की तैयारी करना चाहते हैं पीओ की।
अच्छा अच्छा, इस क्षेत्र की हम बात करें श्वेता, ये महाराजगंज क्षेत्र है जिसको कहा जाता है अति पिछड़ा क्षेत्र माना जाता है।
हम्म। हाँ।
मैंने तमाम नेताओं के मुंह से सुना है। अ, बेटियों को जो है आगे बढ़ने के लिए मुझे लगता है तमाम ऐसी बेटियां हैं, मुझे आपके जो गार्जियन हैं आपको तो वो आज़ादी दिए हैं, तमाम ऐसी बेटियां हैं कई बार उनके सपने टूट जाते हैं, अपने घर के दहलीज को पार करने के बाद सौ बार सोचती हैं और घर वाले डिसाइड कर लेते हैं।
हाँ। हाँ।
आप सौभाग्यशाली हैं कि आपके गार्जियन ऐसे मिले हैं जो यह बोल रहे हैं कि आप तय करो आपको क्या करना है।
हाँ मुझे फ्रीडम दिए हैं।
तो उन गार्जियन से क्या कहेंगी जिनकी स्थिति भी ठीक होती है, वह चाहते तो वह अपने बच्चों को भी कामयाब बनाते हैं, लेकिन वो खुद ही तय कर देते हैं कि मेरी बेटी जो है भई अभी ये पढ़ लेगी, लड़की है, शादी हो जाएगा, अपने घर चली जाएगी। उन गार्जियन से क्या कहेंगे?
उन लोग को पढ़ाना चाहिए कुछ बनाना चाहिए कि अपने पैर पे खड़े हों कुछ भी वो अपने लिए कुछ करें उन लोग के लिए।
तो बैंकिंग की आप तैयारी कर रही हैं।
हाँ।
अच्छा, आपका जो परिवार है अ, वो कहाँ रहता है?
कर यही सिंदुरिया बाज़ार।
सिंदुरिया में किराए के मकान में आप लोग रहते हैं।
हाँ।
और रहने वाले कहाँ के हैं?
बैजुड़िया गोरखपुर चौरी चौरा के पास है।
अच्छा, को अच्छा, चौरी चौरा के पास के रहने वाले हैं। यहाँ पिताजी दुकान करते हैं, यानी सुरती बेचते हैं और किराए के मकान में अब पूरा परिवार रहता है।
हाँ।
मैं शुरुआत की लाइन फिर से बोलूँगा कि हालत बदलने की कोशिश होनी चाहिए, हालत कैसी है ये मायने नहीं रखता है। और मुझे लगता है कि जब दो चार साल बाद हम कभी श्वेता से मिलेंगे तो श्वेता का मुकाम अलग होगा। और ऐसे लोग ही इतिहास रचते हैं, इतिहास रचने वाले लोग किसी अलग दुनिया के नहीं होते हैं। तो उन तमाम बेटियों को क्या कहोगी श्वेता?
क्या सबको पढ़ना चाहिए अच्छे से कुछ करना चाहिए अपनी लाइफ में और फैमिली वालों को भी सपोर्ट करना चाहिए।
कई बार गार्जियन की वजह से बेटियां टूट जाती हैं, उनके सपने टूट जाते हैं।
हाँ बहुत लोग होते हैं नहीं पढ़ाते हैं शादी भी कर देते हैं जल्दी लेकिन उन लोग को टाइम देना चाहिए पढ़ाना चाहिए कम से कम इतना तो मतलब करें कि अपने पैर पे खड़ा हो सके।
हम्म।
सबको देना चाहिए एक मौका देना ही चाहिए।
चलिए, तो श्वेता भविष्य के लिए शुभकामनाएं आपको मेरी तरफ से। ये श्वेता कसौधन है और पिताजी सुरती का दुकान चलाते हैं, किराए के मकान में ये पूरा परिवार रहता है। चार बेटियां हैं, ये बड़ी बेटी हैं। और सच में अ, एक गार्जियन की जो असली भूमिका होती है इनके पिता निभा रहे हैं और समाज में बेटियां तभी मजबूत होंगी जब बेटियों को वह मौका मिलेगा। कई बार मैं देखता हूँ, ग्राउंड पे जाता हूँ, खबरें करता हूँ कि तमाम बेटियाँ जो उनके सपने तो होते हैं लेकिन परिवार के फाउंडेशन के कारण तमाम सपने टूट जाते हैं। आज की कहानी में श्वेता कसौधन से हम बातचीत कर रहे थे और श्वेता को अभी उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने तीन गोल्ड मेडल से सम्मानित किया है, पुरस्कृत किया है, क्योंकि अलग अलग विषयों में ये सर्वोच्च अंक लाई हैं। ये कहीं ना कहीं ये काबिल तारीफ़ है और इस परिवार से निकल के यह सफ़र तय करना। इस पूरे वीडियो पे आप क्या सोचते हैं कमेंट करके बताइए। Gaon Wale Reporter विष्णु प्रभाकर का आप सभी को नमस्कार।